रैंडी ऑर्टन रिटर्न करने के बाद क्या रिडल के साथ फ्यूड कर सकते हैं या फिर क्या RkBro का REUNION हो सकता है, तो इसके बारे में अपडेट है। एंड WWE ने पहले सोचा था कि रैंडी ऑर्टन के रिटर्न के बाद RkBro का REUNION करेंगे या फिर रैंडी ऑर्टन वर्सेस रिडल का मैच करवाएंगे, ये पहले डिस्कशंस थी। एंड RkBro आज ना कल वैसे भी टूटने वाली थी, लेकिन वो चीज़ हुई नहीं। लेकिन शायद अभी भी ये चीज़ हो भी सकती है, लेकिन फ़िलहाल थोड़े चांसेस कम है। लेकिन अगर इन फ्यूचर WWE फिर एक बार रैंडी ऑर्टन एंड रिडल को एक साथ लाती है तो डेफिनेटली RkBro का हमें फिर एक बार जो है यहाँ पर से मै REUNION या फिर मैच दिखाई दे सकता है, जो कि काफ़ी कमाल का होगा। लेकिन यहाँ पर Randy Orton as a heel मेरे ख्याल से वापस आनी चाहिए एंड उनको एक स्ट्रॉन्ग कंपटीटर के अगेंस्ट ही उतारना चाहिए WWE को। और फिलहाल मेरे ख्याल से रैंडी ऑर्टन किसी एक टॉप मेजर फ्यूड में आने वाले समय में इन्वॉल्व होनी चाहिए। वेल, बात करते हैं विंस मैकमैहन एंड अपने ट्रिपल एच की, तो अभी फिलहाल बैक स्टेज पर हम देख रहे हैं कि विंस मैकमैहन का बहुत ही ज़्यादा इंटरफेरेंस होता है हर एक शो के अंदर एंड इससे इवन टैलेंट्स वगैरह भी नाखुश हैं। एंड इतना ही नहीं बल्कि खुद Triple H and Nick Khan भी इससे जो है अनहैप्पी एंड वो बहुत मतलब यहाँ पर गुस्सा है कि क्यों बार बार Vince McMahon रॉ स्मैकडाउन के अंदर इंटरफेरेंस कर रहे हैं शोज़ के ऊपर। तो इसलिए बताया जा रहा है एक मीटिंग भी रखी जाने वाली है एंड फिलहाल इसी चीज़ के कारण कि क्यों विंस मैकमैहन बार बार बीच बीच में शोज़ को इंटरप्ट करते हैं। तो ये फ़िलहाल चीज़ें। वैसे आपके हिसाब से क्या ये चीज़ के अंदर आपको क्या लगता है, क्या Vince McMahon better show book करते हैं ट्रिपल एच से या फिर Triple H better show book करते हैं अपने विंस मैकमैहन से? आपकी ओपिनियन आप लोग ज़रूर बताना। लेकिन ये फ़िलहाल कुछ अभी बातें निकल कर सामने आ चुकी कि सिर्फ सुपरस्टार्स नहीं बल्कि खुद ट्रिपल एच भी इस चीज़ से परेशान हैं। WWE एक और नया अपना पेपर व्यू लाने वाली है एंड WWE एक और इंटरनेशनल प्रीमियम लाइव इवेंट कर सकती है इस साल के आखिर में, यानी कि December मंथ में WWE फिर एक बार एक न्यू पेपर व्यू कर सकती है, ऐसा फिलहाल बताया जा रहा है। WWE December में एक नया पेपर व्यू लाने वाली है, ऐसा फिलहाल बताया जा रहा है। शायद इस साल December में एक new pay per view WWE ला सकती है एंड मे बी इंटरनेशनल ये प्रीमियम लाइव इवेंट होगा, जो कि मेरे ख्याल से पता नहीं अब कौन सी कंट्री में जाएगा, लेकिन जो भी है ये फिलहाल कुछ इसके बारे में अपडेट है कि WWE जा सकती है फिर एक बार किसी अदर कंट्री में इस साल December के अंदर अपना एक new international premium live event करवाने के लिए। तो let's see. Well final Survivor Series की बात करते हैं तो इस साल सर्वाइवल सीरीज वॉर गेम्स ही हो सकता है, लेकिन एडिशन हो सकता है NXT brand का एंड बताया जा रहा है ट्रिपल एच NXT को भी इस साल लाएंगे मेन रोस्टर के pay per view Survivor Series के अंदर। एंड मेरे ख्याल से जिस टाइम पर WWE ने बहुत पहले फर्स्ट टाइम किया था ये तो काफ़ी कमाल का था and specially Triple H NXT को काफ़ी फेवर भी करते, तो इससे NXT के टैलेंट्स का भी फ़ायदा हो जाएगा एंड काफ़ी अच्छा यहाँ पर WWE मैच बुक करेगी। और फिलहाल ये कुछ अपडेट है। बाकी मनी इन द बैंक में कुछ एक अपसेट हो सकता है क्योंकि Cody Rhodes and LA Knight का नहीं होगा, तो पता नहीं क्या चीज़ है। एंड फिलहाल आज की वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।